दोस्तों, अगर आप mutual fund में इन्वेस्टमेंट करने के लिए किसी ब्रोकरेज एप्लीकेशन जैसे कि ग्रो हो गया, जीरोधा हो गया, अपस्टॉक हो गया, ईटी मनी हो गया, फाइव पैसा हो गया, इनमें से या फिर इसके अलावा जितनी भी ब्रोकरेज एप्लीकेशन होती है, किसी भी ब्रोकरेज एप्लीकेशन का आप यूज करते हुए अगर इन्वेस्टमेंट करते हैं और एसआईपी या फिर लमसम के दौरान किसी भी स्टेज पर अगर आपको ये लगता है कि जिस बैंक से आपकी एसआईपी चल रही थी उसे आप बदलना चाहते हैं, तो वो ऑनलाइन प्रक्रिया है जो कि आप इन ब्रोकरेज एप्लीकेशन के माध्यम से कर सकते हैं। यानी कि आप अपनी नई एसआईपी के लिए बैंक चेंज कर सकते हैं या फिर एग्जिस्टिंग एसआईपी के लिए भी बैंक चेंज कर पाएंगे। इन सब का पूरा प्रोसेस क्या है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप एक को एक डेडिकेटेड प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया जिसमें बैंक से रिलेटेड जितनी भी आपकी क्वेरीज होगी सब पर डेडिकेटेड वीडियो बने हुए हैं। तो मेक श्योर कि अगर आपका भी इस प्रकार का कोई क्वेरी है तो इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लीजिएगा। इस वीडियो का कंसर्न ये है कि आपने ऑनलाइन प्रक्रिया के माध्यम से एसआईपी का या फिर लमसम का बैंक तो चेंज कर दिया, यानी कि जो आपकी रनिंग या फिर एग्जिस्टिंग एसआईपी है उसका जो ऑटो पे होगा, यानी कि जो इंस्टॉलमेंट उसका कटेगा, उसका बैंक आपने चेंज कर दिया। लेकिन जो आप mutual fund से रिडीम करेंगे, जब भी आप mutual fund से पैसे को रिडीम करेंगे तो आपका जो नया बैंक आपने ऐड किया है उस नए बैंक में पैसा नहीं आएगा। और अगर आप ये बैंक की समस्या को दूर नहीं करते हैं तो आप भविष्य में कभी भी रिडीम करेंगे तो वो रिडीम्पशन जो है वो या तो रिजेक्ट हो जाएगा या तो आपके पुराने बैंक में जाएगा। अगर पुराना बैंक जो कि पहले जिससे आप एसआईपी करते थे अगर वो एक्टिव होगा तो उसमें आपका रिडीम्पशन अमाउंट जाएगा, और अगर आईएफएससी कोड बदल गया होगा बैंक, ब्रांच ट्रांसफर के कंडीशन में, या फिर अगर आपका वो bank account डीएक्टिवेट हो गया होगा या फिर वो बैंक बंद हो गया, कुछ भी हो जिसकी वजह से अगर आप उस अकाउंट को एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं तो उस कंडीशन में आपका जो रिडीम्पशन रिक्वेस्ट होगा वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो इन समस्याओं को कैसे सॉर्ट आउट करते हैं और ऐसे क्यों समस्याएं आती हैं, इसके बारे में डिटेल में बात करने जा रहे हैं, अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं FinoBit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। यहाँ पर ग्रो एप्लीकेशन का यूज करते हुए मैं सारी प्रक्रिया आपको समझाने की कोशिश करूंगा और सारे ब्रोकरेज एप्लीकेशन में सेम प्रोसेस है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं एक रिटेल इन्वेस्टर का पोर्टफोलियो आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर अगर बैंक डिटेल में मैं जाना चाहूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इनका प्रोफाइल पिक्चर है, इस पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पर आप क्लिक करते हैं, यहाँ पर देखिए ऊपर ही आपको एक लिंक दिया गया है बैंक एंड ऑटो पे का। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको एक बैंक दिखेगा HDFC bank, ठीक है, और यही इनका प्राइमरी बैंक भी है, ठीक है। और इसी प्राइमरी बैंक से इनका एक्टिव ऑटो पे मैंडेट भी सेट है, यानी इनकी जो रनिंग एसआईपी या फिर एग्जिस्टिंग एसआईपी जो होगी इसी से इनका ऑटो पे हो रहा होगा, bank account से डेबिट हो रहा होगा। अब चलिए जो भी इनका एसआईपी है उसमें से अगर हम लोग रिडेम्पशन का रिक्वेस्ट डालते हैं तो उस रिक्वेस्ट के दौरान आपको बताया जाता है कि इस bank account में आपके पैसे रिडीम किए जाएंगे या, यानी कि आपके पैसे क्रेडिट किए जाएंगे। अब यहाँ पर आपने देख लिया कि इनका जो bank account है वो HDFC bank है। अब रिडीम करके देखते हैं कि कौन सा bank account आता है।
अब जैसे देखिए ग्रो एप्लीकेशन मैंने ओपन कर लिया है और इस एप्लीकेशन में जो भी आपकी इन्वेस्टमेंट है या फिर एसआईपी वाले सेक्शन में जाकर के किसी एक mutual fund जिसमें आपका इन्वेस्टमेंट है, अगर मैं उस पर क्लिक करके रिडीम करने के लिए ऑप्शन को सेलेक्ट करता हूं तो देखते हैं कौन सा बैंक आता है। स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर मैंने एक mutual fund सेलेक्ट किया और यहाँ पर आपको रिडीम का ऑप्शन दिख रहा है। इस रिडीम के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। ऊपर आपको अमाउंट डालना होता है कि कितना आप रुपया रिडीम करना चाहते हैं या फिर यूनिट्स में कन्वर्ट करके भी आप उसे यूनिट्स में डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको मेनली ये दिखाना चाहता हूँ कि यहाँ पर रिडीम करने पर आपका किस bank account में पैसा आएगा। यहाँ पर देखिए जो आपका PAYOUT बैंक दिखा रहा है वो आईसीआईसीआई बैंक दिखा रहा है। इससे पहले मैंने आपको बताया कि ग्रो एप्लीकेशन में इस रिटेल इन्वेस्टर के द्वारा जो एसआईपी का इंस्टॉलमेंट करता है वो बैंक एचडीएफसी से करता है। इनका प्राइमरी bank account भी एचडीएफसी है और उसमें ऑटो पे भी सेट है। बावजूद इसके यहाँ पर एचडीएफसी बैंक में पैसे आपके रिडीम नहीं होंगे बल्कि आईसीआईसीआई बैंक में होंगे। ऐसा क्यों? ये मेनली प्रॉब्लम उन लोगों के साथ आता है जो कि अपना बैंक चेंज किए होते हैं। जैसे पहले मान लीजिए किसी अलग बैंक से आप एसआईपी शुरू किए होंगे और बाद में जाकर के अगर आप बैंक चेंज करते हैं तो एसआईपी में जो इंस्टॉलमेंट पे होना है, मतलब कि आपके bank account से कट करके जो एएमसी को पेमेंट होगा mutual fund में इन्वेस्ट करने के लिए, वो bank account तो आप ग्रो एप्लीकेशन, जीरोधा या फिर इस प्रकार के ब्रोकरेज एप्लीकेशन के माध्यम से ऑनलाइन उसको चेंज कर पाते हैं। लेकिन जो बैंक PAYOUT होता है उसे आप ऑनलाइन चेंज नहीं कर सकते इन ब्रोकरेज एप्लीकेशन के माध्यम से। अब ये PAYOUT बैंक क्या होता है? देखिए दो प्रकार के फ्लो होते हैं आपके mutual fund में। या तो इनफ्लो होगा, यानी कि आपके bank account से पैसा कट करके और आपके mutual fund में इन्वेस्ट हो रहा है, यानी पैसा वहां पर क्या हो रहा है, इन हो रहा है, तो उसे इनफ्लो बोलते हैं। तो उसके लिए बैंक अलग हो सकता है, यानी कि आपके एसआईपी का इंस्टॉलमेंट पे करने के लिए अलग बैंक हो सकता है, और जो आपका बैंक रिडीम करने के लिए सेव होगा वो अलग बैंक हो सकता है, उसे PAYOUT बैंक बोलते हैं। अब यहां पर ध्यान से समझिएगा, जो आपका PAYOUT बैंक होगा वो कैसे सेट होता है। तो जब पहली बार किसी भी mutual fund में आपने एसआईपी किया है, उस पहली बार इंस्टॉलमेंट पे करने के लिए जिस भी bank account का आपने यूज किया होगा वहीं आपका प्राइमरी bank account pay out के लिए यानी रिडिम्पशन के लिए सेट हो जाता है। और जब आप अपने mutual fund में एसआईपी के लिए bank account को चेंज करते हैं तो सिर्फ एसआईपी अमाउंट पे होने के लिए आपका bank account change होता है, वहां पर आपका जो PAYOUT बैंक है वो चेंज नहीं होता है। PAYOUT बैंक जो ऑलरेडी सेट हो चुका है उसी बैंक में आपका पैसा क्रेडिट होता है। अब यहाँ पर बहुत सारे लोगों को समस्या ये आती है कि वो इन चीज़ों को ध्यान नहीं देते हैं, उन्हें आ, ये कंफर्म रहता है कि चूंकि हमने बैंक अपना चेंज कर लिया है एसआईपी में, वहाँ पर ऑटो पे भी चेंज कर लिया, तो उस कंडीशन में हमारा पैसा उसी बैंक में आएगा जो कि नया बैंक हमने ऐड किया है। लेकिन ऐसा होता नहीं है, वो इन सभी चीज़ों को इग्नोर कर देते हैं और उनका पैसा या तो पुराने bank account में जाएगा, और मान लीजिए वो bank account उन्होंने बंद कर दिया है या फिर आईएफएससी कोड चेंज हो गया ब्रांच ट्रांसफर होने की कंडीशन में, या फिर अब उनका उस बैंक में कोई भी एक्सेस नहीं है, तो उस कंडीशन में जो उनका PAYOUT है वो या तो हो सकता है कि अगर bank account एक्टिव हो तो उसमें चला जाएगा, और मान लीजिए इनएक्टिव है तो उस कंडीशन में आपका जो रिक्वेस्ट है, जो रिडेम्पशन के लिए आपने डाला है, वो रिजेक्ट हो जाएगा। बहुत सारे लोगों को ये समस्याएं आती हैं, तो इसके लिए ज़रूरी ये है कि आप एसआईपी के bank account को जो चेंज किए हैं वो तो ठीक है, आपने एसआईपी इंस्टॉलमेंट पे करने के लिए चेंज किया है, लेकिन आपको PAYOUT बैंक भी चेंज करना होगा, तभी जाकर के आप नए bank account में अपना पैसा रिडीम कर पाएंगे। अन्यथा की कंडीशन में आपका पैसा हमेशा पुराने वाले बैंक में ही शो करेगा और उसी में आपका पैसा क्रेडिट होगा, और अगर वो bank account इनएक्टिव है तो उस कंडीशन में आपका जो रिक्वेस्ट है रिडेम्पशन का वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अगर आप अपने PAYOUT बैंक को किसी ब्रोकरेज एप्लीकेशन के माध्यम से चेंज करना चाहते हैं, यानी कि जो आपकी dividend आती है या फिर रिडेम्पशन आप करना चाहते हैं वो बैंक चेंज करना चाहते हैं, तो इस प्रकार से आपको एक फिजिकल फॉर्म भरना होगा और ये फॉर्म जो है भर करके आपको इनके एड्रेस पर भेजना होगा। यहाँ पर देखिए ये ग्रो के द्वारा एप्लीकेशन जारी किया गया है, इसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाकर के आप इससे पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे। देखिए यहाँ पर अगर आपको चेंज करना चाहते हैं बैंक से रिलेटेड तो मॉडिफिकेशन यहाँ पर लिखना होगा, आपका ट्रेडिंग और डीपी कोड जो है आपके प्रोफाइल, जो ग्रो एप्लीकेशन का प्रोफाइल आप देखते हैं उसमें जाकर के आपको पता चलेगा। इसके अलावा जो भी डिटेल इसमें मांगी जा रही है और साथ ही साथ आपको आपका रिसेंट फ़ोटो भी और सिग्नेचर क्रॉस करते हुए यहाँ पर करना होगा फ़ोटो पर, और जो भी डिटेल यहाँ पर मांगी जा रही है वो सारी डिटेल आपको फिल करनी होगी, ठीक है। और इसके बाद से देखिए यहाँ पर आपसे अकाउंट डिटेल और addition modification deletion request form है ये, तो ये सारी आपको यहाँ पर डिटेल भरनी होगी, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं ये इनका रजिस्टर्ड ऑफिस एड्रेस है, इस एड्रेस पर आपको वो जो फॉर्म है उसको भर करके और बैंक से रिलेटेड जो भी आपके प्रूफ होंगे, यानी कि आप अपना प्रीवियस बैंक जो कि आपका पहले से PAYOUT बैंक के तौर पर सेव है उसका कैंसिल चेक और जो न्यू bank account आप ऐड करना चाहते हैं उसका कैंसिल चेक भर करके आपको इस फॉर्म के साथ भेजना होगा इस पर्टिकुलर एड्रेस पर। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो गई। ये तो हो गया ऑफलाइन प्रक्रिया। अगर आप ऑनलाइन प्रक्रिया प्रक्रिया के तहत अपने बैंक डिटेल को चेंज करना चाहते हैं तो इसके लिए दो प्रोसेस है। जो भी आप mutual fund में इन्वेस्टमेंट करते हैं वो दो रजिस्ट्रार जो हमारे देश में मोस्ट पॉपुलर हैं, पहला कैम्स और दूसरा के फिनटेक, इन्हीं के माध्यम से आपका डेटा जो है वो मैनेज किया जाता है। तो आप के कैम्स की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के पर्टिकुलर जो भी mutual fund में आपका फोलियो नंबर होगा उसमें आप बैंक PAYOUT चेंज करने के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं। ये प्रक्रिया ऑनलाइन होती है। के फिनटेक पर ये प्रक्रिया ऑनलाइन <clears throat> थोड़ा मिलना मुश्किल है, यहाँ पर आपको ऑफलाइन के थ्रू ही जाना पड़ेगा। अब आपके मन में प्रश्न आएगा कि इन दोनों के साथ करना जरूरी है क्या, तो आपको देखना होगा कि आप किस mutual fund में इन्वेस्ट किए हुए हैं। कुछ एएमसीज को मैनेज करने का काम कैम्स करती है और कुछ एएमसीज को मैनेज करने का काम के फिनटेक करती है। लेकिन आपको ये भी ध्यान रखना है कि कैम्स के माध्यम से जो mutual fund एएमसी आपको ऑनलाइन बैंक अपडेट करने का एक तरीके से जो सुविधा दे रही है, उसमें जो आपका फोलियो में जो टोटल वैल्यू हो चुकी है, यानी आज के डेट में उस फोलियो का जो भी वैल्यू होगा वो एक पर्टिकुलर लिमिट तय किया गया है। अगर उससे एक्सीड करेगा आपका अमाउंट तो आप ये ऑनलाइन प्रक्रिया नहीं कर सकते हैं। चलिए कैम्स के वेबसाइट वेबसाइट पर मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए यहाँ पर mutual fund एएमसी जो है जिसको मैनेज कैम्स करती है उसका लिस्ट आप देख पा रहे होंगे और इसमें प्रत्येक एएमसी का कुछ लिमिट तय किया गया है। मतलब कि इस एएमसी के साथ, जैसे मान लीजिए आप एसबीआई mutual fund में किसी प्रोडक्ट में इन्वेस्ट किए हुए हैं या फिर आप एचडीएफसी mutual fund के किसी प्रोडक्ट में इन्वेस्ट किए हुए हैं, तो यहाँ पर लिमिट ये रखा गया है कि एचडीएफसी का जितना भी mutual fund आप लिए होंगे, चाहे आप स्मॉल कैप, फ्लेक्सी कैप, सभी फोलियो को मिला करके जो आपका टोटल वैल्यूएशन होना चाहिए वो डेढ़ लाख से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर डेढ़ लाख से ज़्यादा है तब यहाँ पर कैम्स के माध्यम से भी आप अपना बैंक PAYOUT बैंक जो होता है वो ऑनलाइन चेंज नहीं कर पाएंगे। इसके लिए आपको ऑफलाइन प्रक्रिया ही करनी होगी, ठीक है। इसी के साथ बंधन mutual fund का जो लिमिट है वो दो लाख है, एचएसबीसी mutual fund का जो लिमिट है वो तीन लाख है, पराग पारिक और डीएसपी mutual fund का जो लिमिट है वो पाँच लाख है और जीरोधा mutual fund का कोई भी लिमिट नहीं रखा गया है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब यहाँ पर मान लीजिए कैम्स और के फिनटेक के माध्यम से आप अपने PayOut बैंक को चेंज कराना चाहते हैं तो आपके शहर में कैम्स और के फिनटेक का ऑफिस होता है, उसको आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं। उसके बाद फिजिकली जा कर के आप वहाँ पर एक फॉर्म दिया जाएगा, उस फॉर्म को भरेंगे और आपका पुराना bank account का कैंसिल चेक और नए bank account का कैंसिल चेक आपको देना होगा। साथ ही साथ यहाँ पर मैं बता दूं कि अगर आपका कैंसिल चेक नहीं है पुराने बैंक का तो आप बैंक स्टेटमेंट भी दे सकते हैं या फिर वो जो भी डॉक्यूमेंट आपको बताएंगे, जो भी वो अलाउ करते होंगे उसके हिसाब से आपको वो सबमिट करना होगा और आपका PayOut बैंक यानी विड्रॉल करने पर जिस बैंक में आपका पैसा जाएगा वो अपडेट कर दिया जाता है। ये तो प्रक्रिया हो गई ऑफलाइन के तौर पर। अब बात कर लेते हैं कि अगर आप ये सारे झंझट में नहीं फंसना चाहते हैं और ऑनलाइन ही कराना चाहते हैं तो एक और मेथड है जिसके माध्यम से आप ऑनलाइन चेंज करा पाएंगे। एमएफ सेंट्रल का यूज करते हुए आप अपने सारे फोलियो में सिर्फ एक क्लिक के माध्यम से बैंक को अपडेट कर सकते हैं, PayOut बैंक को। लेकिन 90% केसेज में देखा गया है कि जो भी के, जो एमएफ सेंट्रल की वेबसाइट से अपने PayOut बैंक को चेंज करने की रिक्वेस्ट करते हैं, उसमें से 90% केसेस में उनका जो PayOut बैंक चेंज करने का रिक्वेस्ट है वो रिजेक्ट कर दिया जाता है। इसके बहुत ज़्यादा रीजन है जिसके बारे में एक वीडियो में बात कर पाना बहुत मुश्किल है।
इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिएगा। एमएफ सेंट्रल के माध्यम से किस प्रकार से बैंक PAYOUT चेंज किया जाता है लाइव मैं करके दिखाऊंगा और कौन-कौन से रीजन है जिसकी वजह से 90% लोगों के रिक्वेस्ट रिजेक्ट कर दिए जाते हैं। और जब आप अपना PAYOUT BANK CHANGE करने जाएं तो ये सारी चीज़ों का विशेष तौर पर ध्यान रखें। इसलिए आपको अपडेटेड रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्द उस पर आएगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।